Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 10 जनवरी 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article election expenditure limit के बारे में है। इलेक्शन कमीशन ऑफ India ने अभी हाल ही में इलेक्शन एक्सपेंडिचर लिमिट को बढ़ा दिया है उन कैंडिडेट्स के लिए जो इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं। क्या होती है ये इलेक्शन एक्सपेंडिचर लिमिट? ये बेसिकली वो लिमिट होती है जो एक कैंडिडेट लीगली खर्च कर सकता है अपने इलेक्शन के दौरान। इलेक्शन के दौरान वो किन-किन चीज़ों पे पैसे खर्च कर सकता है, जैसे कि election campaign, advertisement, public meeting, rallies, posters, banners, vehicle, इन सभी चीज़ों पे जो पैसे खर्च किए जाते हैं उस सभी खर्च को इलेक्शन एक्सपेंडिचर के भीतर काउंट किया जाएगा। अब यहां पर देखिए जो सेक्शन 77 है representation of people act of 1951 का, वो हर कैंडिडेट से ये कहता है कि उन्हें सभी लोगों को सेपरेट और करेक्ट अकाउंट रखना होगा उस एक्सपेंडिचर का जो उन्होंने इलेक्शन के दौरान किया है। इलेक्शन के दौरान का यहाँ पे क्या मतलब है? इलेक्शन के दौरान का मतलब है वो डेट जिस दिन उन्होंने अपना नॉमिनेशन फाइल किया और तब तक की डेट जब इलेक्शन का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया। इन दोनों डेट्स के बीच को इलेक्शन ड्यूरेशन माना जाएगा और उसके बीच किया गया खर्च इस एक्सपेंडिचर लिमिट के तहत आ जाएगा। सभी कैंडिडेट्स को रिजल्ट डिक्लेयर हो जाने के विद इन 30 डेज अपनी एक्सपेंडिचर स्टेटमेंट को इलेक्शन कमीशन ऑफ India को सौंपना होगा। अगर उन्होंने कोई इनकरेक्ट अकाउंट दिया, सही जानकारी नहीं दी, या उन्होंने जो कैप दिया गया है इलेक्शन कमीशन के द्वारा उसको ब्रीच किया, तो उनका कैंडिडेचर कैंसिल किया जा सकता है। फर्दर उन्हें 3 सालों के लिए बार किया जा सकता है इलेक्शन कंटेस्ट करने से। ऐसा प्रावधान हमें 1951 का जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट है उसके सेक्शन 10A में मिलता है। तो प्रॉपर प्रावधान है। अब देखिए क्या है, अभी तक क्या हुआ करता था इलेक्शन एक्सपेंडिचर की लिमिट और क्या बदलाव किए गए हैं। पहले जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर की लिमिट हुआ करती थी लोकसभा इलेक्शंस के लिए वो होती थी 54 लाख टू 70 लाख। ये एक्चुअली में डिपेंड करता है कि राज्य छोटा है या बड़ा। छोटे राज्यों में जो लिमिट होती है वो 54 लाख की होती थी और बड़े राज्यों में लिमिट 70 लाख की होती थी। अभी इसे बढ़ा दिया गया है, मतलब कि अब ये 70 लाख टू 95 लाख हो गई है। छोटे राज्यों में अब लोकसभा इलेक्शंस में एक कैंडिडेट अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में 70 लाख रुपए खर्च कर सकता है और बड़े राज्यों में ये खर्च बढ़ा के 95 लाख, 95 लाख कर दिया गया है। राज्यों में क्या बदलाव हुआ? राज्यों में पहले जो लिमिट थी वो 20 लाख टू 28 लाख थी, मतलब छोटे जो राज्य हैं जहां पर कॉन्स्टिट्यूएंसीज छोटी बनती हैं वहां पर 20 लैक्स और जो बड़े राज्य हैं वहां पर 28 लैक्स। अभी इसे बढ़ा दिया गया है, 28 टू 40 लाख कर दिया गया है। मतलब अब जो इलेक्शन कंटेस्ट करने वाले इंडिविजुअल्स हैं वो ज़्यादा पैसे खर्च कर पाएंगे। अब देखिए अभी उत्तर प्रदेश में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो यहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स हैं वो 40 लाख खर्च कर पाएंगे, बिकॉज ये बड़े राज्य की कैटेगरी में आता है। फर्दर उत्तराखंड और पंजाब में भी 40 लाख की लिमिट रहेगी। इसके अतिरिक्त अगर आप गोवा या मणिपुर की बात करेंगे तो वहां पे ये लिमिट अब 20 लाख हो जाएगी, जो कि पहले महज 20 हुआ करती थी। तो आपने जो चेंजेस हुए हैं वो भी समझ लिए हैं। याद रखिएगा, हो सकता है सीधा-सीधा प्रश्न आ जाए और आपको ये पता हो कि क्या वर्तमान में चेंजेस आए हैं, ताकि आप प्रश्न सही कर सकें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल माया सिविलाइजेशन के बारे में है। अभी हाल ही में एक नई स्टडी आई है जो ये साबित करने की कोशिश करती है कि आखिर माया सिविलाइजेशन का अंत हुआ कैसे। 21 दिसंबर 2012, याद है, ये वही डेट है जब धरती का अंत होने वाला था। और इस हिसाब से तो ना तो मुझे डिस्कशन करना चाहिए और ना आपको सुनना चाहिए। सारे न्यूज़ चैनल वालों ने नाक में दम कर रखा था कि बस धरती यही डेट है, इसी दिन खत्म हो जाएगी, इसके बाद कुछ बचेगा नहीं जीवन में और इस धरती पे भी कुछ नहीं बचेगा। और उनका आधार क्या था? उनका आधार ये था कि 21 दिसंबर 2012 के बाद जो माया सिविलाइजेशन का कैलेंडर है वो समाप्त हो जाता है, और जिस दिन माया सिविलाइजेशन का कैलेंडर समाप्त होगा उसी दिन धरती का अंत हो जाएगा। अरे भैया, किसी सिविलाइजेशन ने कैलेंडर बनाया था अपने हिसाब से, उन्हें लगा उसके बाद फिर से बना लेंगे जरूरत पड़ेगी तो, लेकिन उसके पहले वो सिविलाइजेशन खत्म हो गई, नहीं बना पाए वो बेचारे। तो जिस दिन वो उसके बाद नहीं बना पाए तो आपने धरती को ही नष्ट कर दिया। खैर ठीक है, लग तो ऐसा रहा था कि धरती नष्ट हो ना हो, ये न्यूज़ चैनल वाले नष्ट हो जाते तो ज़्यादा सही रहता। खैर अभी ये बात निकल के आ रही है कि आखिर माया सिविलाइजेशन खत्म कैसे हुई। माया सिविलाइजेशन के बारे में कुछ बेसिक बातें समझते हैं। माया सिविलाइजेशन का जो ओरिजिन है वो युकातन पेनिनसुला पे है। यू, युकातन पेनिनसुला कहाँ पे है? देखिए ये अमेरिका दिख रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स, ये है मैक्सिको, ये है गुआटेमाला, ये है बेलीज। ये जो पेनिनसुला वाला रीजन है, पेनिनसुला मतलब वो लैंडमास जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो, तो ये पेनिनसुला स्ट्रक्चर है, इसे ही कहते हैं युकातन पेनिनसुला। और ये जो सैडोड एरिया आपको दिख रहा है यहीं पर माया सिविलाइजेशन हुआ करती थी। ठीक है, ये जो लोग थे ये मैक्सिको और सेंट्रल अमेरिका के लोग हुआ करते थे। मेसो अमेरिकन सिविलाइजेशन बेसिकली ये हुआ करती थी जहां पे माया लोगों का निवास हुआ करता था। माया सिविलाइजेशन के लोग कई सारी चीजों के लिए जाने जाते थे, लाइक लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट। जो लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट होती है ये काफी सोफिस्टिकेटेड और बहुत ज्यादा डेवलप्ड स्क्रिप्ट हुआ करती थी, जो प्री कोलंबियन अमेरिका के लोग यूज किया करते थे। इसमें बेसिकली एक कैरेक्टर एक वर्ड को रिप्रेजेंट करता है। इसके अलावा माया सिविलाइजेशन के लोगों का art, architecture, mathematics, calendar, astronomical system सब बहुत ही उन्नत किस्म का था, बहुत ज़्यादा डेवलप्ड था। मॉन्यूमेंटल आर्किटेक्चर्स उनके बहुत ही बढ़िया थे। वो कुछ पिरामिड्स बनाया करते थे जो बहुत ही यूनिक होते थे, वो आज भी उनके जो रिमेन्स है वो हमें मिल जाते हैं। ये जो सभ्यता थी ये मैथमेटिक्स और एस्ट्रोनॉमी की बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखती थी। 600 से 800 एडी के बीच में ये जो सिविलाइजेशन है ये काफ़ी बढ़िया से फ्लरिश हुई। लेकिन 800 से 950 एडी के बीच, 800 टू 950 एडी के बीच धीमे धीमे ये सिविलाइजेशन कोलैप्स हो गई और जो माया सिविलाइजेशन के लोग थे उन्होंने माया सिटीज को छोड़ दिया।
समझ में नहीं आया आखिर ये हुआ कैसे। कई तरीके के कयास लगाए गए कि आखिर क्या हुआ होगा कि माया सिविलाइजेशन के लोगों ने उन सिटीज को छोड़ दिया या ये सिविलाइजेशन कोलैप्स कर गई। कुछ लोगों ने कहा कि एलियंस ने हमला कर दिया, कुछ लोगों ने कहा भूत प्रेतों ने हमला कर दिया होगा, जिसको जो मन में आया उसने वो बोला। 2006 में बेसिकली एक किताब आई थी 2005-6 में, जिसमें यह कहा गया था कि वहां पे लगभग 100 सालों का ड्रॉट आया था, 100 सालों का जो सूखा था उसकी वजह से ये सिविलाइजेशन कोलैप्स कर गई। हालांकि वो महज दावे थे और उन पर लगातार रिसर्चेस चल रही थी। अभी उसी संबंध में कुछ रिसर्च पब्लिश हुई है। रिसर्च में ये कहा गया है कि जो माया सिविलाइजेशन के लोग थे, हो सकता है कि वो ड्रॉट, डिफॉरेस्टेशन और क्लाइमेट चेंज की वजह से अपनी सिविलाइजेशन को खो चुके हों, क्योंकि वो जिस भी प्रकार के ग्रेन्स उगाते थे या खाते थे, जैसे कि कॉर्न, बीन्स या स्क्वाश, वो ड्रॉट सेंसिटिव क्रॉप्स थे। मतलब अगर ड्रॉट आया, पानी की कमी हुई, तो उन्हें अनाज की कमी हो जाएगी। तो पूरी संभावना है कि जो क्लेम्स अभी तक किए जा रहे थे कि माया सिविलाइजेशन का जो अंत है वो इस वजह से हो सकता है, ड्रॉट की वजह से हो सकता है कि ऐसा हुआ हो। इसके एविडेंसेस अब हमें धीमे धीमे मिल रहे हैं। दुनिया के कुछ अन्य देशों के सिविलाइजेशन की बात करते हैं, जैसे कि इंकन सिविलाइजेशन, ये इक्वाडोर, पेरू और चिली, साउथ अमेरिका का जो रीजन है वहां पर हुआ करती थी। एजटेक सिविलाइजेशन मैक्सिको के रीजन में थी। रोमन सिविलाइजेशन रोम में हुआ करती थी, उसका सेंटर रोम था बेसिकली, थी तो बड़ी। पर्शियन सिविलाइजेशन का सेंटर ईरान था। एंशिएंट ग्रीक सिविलाइजेशन वर्तमान के ग्रीस में हुआ करती थी। चाइनीज सिविलाइजेशन ऑब्वियसली चाइना और एंशिएंट इजिप्शियन सिविलाइजेशन इजिप्ट में हुआ करती थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में आप जानते हैं, नॉर्थ ईस्ट अफगानिस्तान, पाकिस्तान से लेकर नॉर्थ वेस्ट इंडिया तक। और मेसोपोटामियन जो सिविलाइजेशन थी वो इराक, सीरिया और टर्की के रीजन में हुआ करती थी। तो दुनिया की अन्य सिविलाइजेशंस को भी हमने समझा। अब हम बात करेंगे मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन के बारे में। केवीआईसी के जो चेयरमैन हैं श्री विनय कुमार सक्सेना जी, उन्होंने अभी हाल ही में कंट्री का first mobile honey processing van launch किया, जो गाजियाबाद यूपी का सिरोरा विलेज है वहां से। मोबाइल वैन ये है क्या? मोबाइल वैन तो चलने वाली एक वैन है। ये kind of in house development के तहत तैयार की गई है, जिसे जो मल्टी डिसिप्लिनरी ट्रेनिंग सेंटर है केवीआईसी का पंजो कहरा में, वहां पर ही इसे तैयार किया गया। और इसे तैयार करने में जो कॉस्ट आई that was of 15 lakh. जो मोबाइल हनी प्रोसेसिंग यूनिट है, जो ये मोबाइल वैन तैयार की गई है, ये 300 केजी तक हनी को प्रोसेस कर सकती है महज 8 घंटों में। वैन को टेस्टिंग लेबोरेटरी के साथ भी इक्विप किया गया है, जिसके जरिए तुरंत ही पता लगाया जा सकता है कि हनी की क्वालिटी कैसी है। फर्दर जो मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन है, ये केवीआईसी का जो हनी मिशन है उसका भी हिस्सा है, जिसके तहत जो बी कीपर्स हैं, मधुमक्खी पालक हैं, जो बी बॉक्सेस इसमें उन्हें ट्रेन किया जाता है। फर्दर फार्मर्स को बी बॉक्सेस डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं, उन्हें एजुकेट किया जाता है कि वो इसके जरिए अपनी इनकम इन्हांस कर सकते हैं। फर्दर हमारे प्राइम मिनिस्टर का एक ड्रीम भी है, एक विजन भी है स्वीट क्रांति का या स्वीट रिवोल्यूशन का, जिसके तहत इंडिया में हनी प्रोडक्शन को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है ताकि जो हनी फार्मर्स हैं उन्हें और अच्छा प्राइस मिले उनके प्रोड्यूस का। तो इसमें भी ये जो मोबाइल वैन है ये मददगार साबित होगी।
जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो एशियन वाटर बर्ड सेंसस के बारे में है। दो दिनों का जो एशियन वाटर बर्ड सेंसस था ये आंध्र प्रदेश में कंप्लीट हुआ। जो एक्सपर्ट्स थे वो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री Society के एजिस में, उसके अंडर में ही अपना ये पूरा रिसर्च, ये जो सेंसस है वो कर रहे थे। इस सेंसस की शुरुआत देखिए 1987 में की गई थी। यूपीएससी इंटरेस्टेड रहती है कि इनिशिएटिव कब लिया गया। अब कई बार वो ट्रिक कैसे करते हैं, अभी 1987 का है ना, लिख देंगे रिसेंटली स्टार्ट हुआ। अब 1987 रिसेंटली तो नहीं हो सकता, तो ऐसे वो ट्रिक करते हैं। ये इवेंट हर साल जनवरी में होता है, एनुअल एक्सरसाइज है। यहाँ पे जो वेटलैंड में वाटर बर्ड्स आती हैं उन्हें हम काउंट करते हैं कि कहाँ पे कितनी आई, जो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है उसका कितना यूज हुआ, इन सभी चीज़ों को इवेलुएट किया जाता है। इसे कंडक्ट किया जाता है वेटलैंड इंटरनेशनल के द्वारा। रिपीट करता हूं आपके लिए, एशियन वाटर बर्ड सेंसस को कंडक्ट किया जाता है वेटलैंड इंटरनेशनल के द्वारा और ये global water bird monitoring programme का हिस्सा भी होता है, जिसे कई बार आम बोलचाल की भाषा में इंटरनेशनल वाटर बर्ड सेंसस यानी कि आईडब्ल्यूसी कहा जाता है। आईडब्ल्यूसी जो है ये एक मॉनिटरिंग प्रोग्राम है जो कि एक सौ तिरालीस, वन फोर्टी थ्री कंट्रीज में चलता है, जिसके जरिए वेटलैंड साइट्स पर वाटर बर्ड्स के नंबर्स को काउंट किया जाता है। वेटलैंड इंटरनेशनल एक global not for profit organisation है जिनका काम वेटलैंड्स के कंजर्वेशन और रिस्टोरेशन का है। एडब्ल्यूसी यानी कि एशियन वाटर बर्ड सेंसस, ये वेटलैंड इंटरनेशनल साउथ एशिया जो है उसने बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री Society के साथ मिलकर India में कंडक्ट किया। तो India में कंडक्ट करने में ये दो एंटिटीज इन्वॉल्व रही। जो सेंसस है उसमें कई सारी फाइंडिंग्स निकल के आई। दिल्ली एनसीआर के रीजन में जो ओखला बर्ड सेंचुरी है, संजय लेक है और हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वहां पे क्या निकल के आया फाइंडिंग में? हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की स्थिति बढ़िया है। पिछले साल जहां केवल 38 वाटर बर्ड स्पीसीज वहां देखी गई, ये नंबर इस साल बढ़ के 45 रहा। हालांकि ओखला बर्ड सेंचुरी में सिचुएशन पिछले साल की तुलना में अच्छी नहीं। पिछले साल हमें 73 स्पीसीज दिखी थी और इस बार महज 47। और संजय लेक में भी स्थिति पिछले साल की तुलना में कमजोर रही। केवल यहाँ पे देखिए जो ओखला बर्ड सेंचुरी है, केवल एक ही माइग्रेटरी स्पीसीज दिखी, नदन सोवलर। और जो संजय लेक है वहां पे दो, ग्रेट कॉर्मोरेंट और यूरेशियन कूट। तो मतलब ये पिछले साल की तुलना में कम है। वाटर बर्ड्स क्या होती हैं? वो वाटर बर्ड्स ऐसी बर्ड्स होती हैं जो इकोलॉजिकली वेटलैंड्स पे डिपेंडेंट होती हैं, उसी रीजन में रहना पसंद करती हैं, वही फीड करती हैं, वही उनका निशे होता है। और अगर ये वहां पर है मतलब वेटलैंड की हेल्थ अच्छी है, अगर ये वहां नहीं है मतलब वेटलैंड्स जो हैं उनकी स्थिति पहले की तुलना में खराब है। अब आइए बात करते हैं two versus two agri market access issue के बारे में। Department of agriculture and farmers welfare ने यूएस का जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है उनके साथ साइन किया है एक agreement two versus two agri market issue पे। टू वर्सेस टू का मतलब क्या है? आप हमारे दो फ्रूट्स को एक्सेस दीजिए, हम आपके दो फ्रूट्स को एक्सेस देंगे इंडियन मार्केट में। मतलब आप हमारी मदद करिए, हम आपकी करेंगे, ठीक है। ये है टू वर्सेस टू का मतलब। मतलब इसके जरिए जो अमेरिका है, यूएसए है, वो इंडियन मैंगोज और पोमीग्रेनेट यानी कि अनार, इसे एक्सेस देंगे यूएस मार्केट की, और India अपनी ओर से यूएस चेरीज और यूएस अल्फा अल्फा हे को एक्सेस देगा इंडियन मार्केट में। इससे ये जो फ्रूट्स हैं इनका एक्सपोर्ट बढ़ेगा और जो उनका इंपोर्ट है वो भी India में अच्छा हो जाएगा। तो आप हमें एक्सेस दीजिए, हम आपको देंगे। यही है two versus two agri market access issues. ये भी पूछा जा सकता है ये किसके लिए है, कोई ग्रेन के लिए है या किसी अन्य चीज के लिए है, तो आपको ये आइडिया रहे कि नहीं ये फ्रूट्स के लिए है, ठीक है। हमारा नेक्स्ट इशू आर्टिकल 348 के बारे में है। गुजरात हाई कोर्ट की एक डिवीजन बेंच ने एक जर्नलिस्ट जो फेस कर रहे थे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग को, उनसे कहा कि आप सिर्फ इंग्लिश में बोलेंगे, क्योंकि हायर जुडिशरी में जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है वो इंग्लिश है। ऐसा लग रहा है कि कोर्ट नाराज रहा होगा इनके ऊपर। एक तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आए हैं तो कोर्ट ने ऐसा कहा। क्या वो ऐसा कह सकते हैं? वो बिल्कुल ऐसा कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? बिकॉज आर्टिकल 348 में इस संबंध में प्रावधान है। आर्टिकल 348 बोलता है कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में एक्ट या बिल्स के संबंध में जो भी लैंग्वेजेस इस्तेमाल की जाएंगी वो होगी इंग्लिश। आर्टिकल 348 का क्लॉज 1 ये बोलता है कि जब तक पार्लियामेंट बाय लॉ किसी अन्य लैंग्वेज का प्रावधान नहीं करता तब तक सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जाएगी that will be English. Article 348 का क्लॉज 2 भी है जिसमें यह कहा गया है कि गवर्नर जो स्टेट के हैं वो प्रेसिडेंट की कंसेंट लेकर हिंदी लैंग्वेज को ऑथराइज कर सकते हैं या किसी अन्य लैंग्वेज को इस्तेमाल ऑथराइज कर सकते हैं जिसका इस्तेमाल स्टेट के ऑफिशियल पर्पज से हाई कोर्ट में किया जा सकता है उसके प्रिंसिपल सीट में। लेकिन यहां पे भी एक बात रहेगी कि जो डिक्री, जजमेंट या ऑर्डर्स हैं वो तो तब भी इंग्लिश में ही रहेंगे। क्या किसी अन्य लैंग्वेज को परमिट नहीं किया जा सकता? किया जा सकता है। जो सेक्शन 7 है ऑफिशियल लैंग्वेजेस एक्ट ऑफ 1963 का, वो हिंदी को या फिर किसी अन्य ऑफिशियल लैंग्वेज को यूज करने की अनुमति देता है इंग्लिश लैंग्वेज के साथ साथ, इसका भी प्रावधान है। और वही बात है, इसे अलाउ करने की जिम्मेदारी भी गवर्नर ऑफ गवर्नर जो स्टेट के हैं उनके पास है, वो भी प्रेसिडेंट के प्रायर अप्रूवल के साथ। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फातिमा शेख जी के बारे में है। 9 जनवरी 2022 को गूगल ने ऑनर किया फातिमा शेख जी को एक डूडल के माध्यम से, जो कि इनकी वन नाइंटी फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी भी रही। जो फातिमा शेख जी हैं वो इंडियन एजुकेटर रही हैं, ये कलीग रही हैं ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले जी की। फातिमा शेख जी मियां उस्मान शेख जी की बहन थी, जिनके घर में ही ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले जी रहा करते थे। ये फर्स्ट मुस्लिम वुमेन एजुकेटर रही या टीचर रही मॉडर्न India की, जिन्होंने दलित चिल्ड्रन को फुले जी के स्कूल में पढ़ाया भी। ज्योतिबा फुले जी और सावित्रीबाई फुले जी और फातिमा शेख जी, मतलब उनके साथ ही फातिमा शेख जी जो थी वो एजुकेशन स्प्रेड करने का काम करती थी डाउन ट्रोडन कम्युनिटीज के लिए। जो शेख जी हैं उनका, उनकी मुलाकात सावित्रीबाई फुले जी से हुई थी जब ये दोनों लोग एक टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन में ट्रेनिंग के लिए गए थे, जिसे रन किया जा रहा था सिंथिया फरार जी के द्वारा, जो अमेरिकन मिशनरी थे।
उन्होंने पांच स्कूलों में पढ़ाया है जिन्हें फुले जी के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। इसके अतिरिक्त 1951 में उन्होंने दो स्कूल्स को बॉम्बे में फाउंड भी किया था। तो देखिए, हम ज्योतिबा फुले जी और सावित्रीबाई फुले जी के बारे में अक्सर पढ़ते हैं। फातिमा शेख जी के बारे में हम में से कम लोगों को ही पता रहा होगा, तो अब आपके पास इनके बारे में भी जानकारी है। आइए रिवीजन कर लेते हैं। पहला स्टेटमेंट, इलेक्शन एक्सपेंडिचर लिमिट। अगर किसी ने इस कैप को ब्रीच किया, उसके बियॉन्ड गए, तो उनका डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता है। गलत है, होता है, हमने पढ़ा था। माया सिविलाइजेशन इजिप्ट में हुआ करती थी, ये भी गलत है, बिकॉज हमने अभी पढ़ा था कि जो माया सिविलाइजेशन है वो युकातन पेनिनसुला में हुआ करती थी, जो कि आपको सेंट्रल एशिया में, सेंट्रल अमेरिका में मिलेगा, नॉट सेंट्रल एशिया। ठीक है। मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन, ये 300 केजी तक हनी को प्रोसेस कर सकती है आठ घंटे में, that's true. Asian water bird census, इसे आईयूसीएन कंडक्ट करता है, गलत है। वेटलैंड इंटरनेशनल का ये काम है। आर्टिकल 348, इसके तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में एक्ट और बिल के पर्पज से जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जाएगी दैट विल बी इंग्लिश, तो ये सही है। ठीक है, तो आज का जो ये सेशन है यहाँ पे समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं ये आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।